आपने कहीं ना कहीं नेताओं का काफिला तो जरूर देखा होगा चुनाव के समय में, लेकिन अभी हम लोग bihar के छपरा जिले में हैं और यहाँ पर एक पुल गिरा है और उस पुल के निरीक्षण में नेताओं का काफिला नहीं पहुंचा है, लेकिन अधिकारियों का काफिला जरूर पहुंचा है। और जो अधिकारी लोग हैं ये लोग आ गए हैं, लिखा पढ़ी कर लिए हैं, उसके बाद ये लोग जा रहे हैं। हालांकि जवाब नहीं दे रहे हैं सर लोगों से हम चाहेंगे कि बता दीजिए कि आखिर ये गाँव के लोगों को जो समस्या हुई है यह समस्या कितने दिनों में हटा लिया। सर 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 एक मिनट सर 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 एक सेकंड सर एक सेकंड सर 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 नहीं रुकेंगे, हमें पता है नहीं रुकेंगे। हम लोग आधे घंटे से प्रयास कर रहे हैं, जहां पे निरीक्षण हो रहा था वहां से लेकर गाड़ी के पीछे तक आए, लेकिन एक शब्द हो सके कि बोल देते नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि इनको पता है कि ये सिर्फ जो जांच हो रहा है इसके आगे कुछ होने वाला नहीं है, हम लिख के ले जाएंगे, कार्रवाई नहीं होगी। इस बात को आप लिख लीजिएगा, इस वीडियो को रख लीजिएगा। हम कह रहे हैं कि कोई कार्रवाई नहीं होगी, भले हो सकता है कि साल दो साल के अंदर या साल एक दो महीना के अंदर एक पुल नया बना दिया जाए, लेकिन इन अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं होगी जो लोग इनमें भ्रष्टाचार करके चले गए हैं। हालांकि ये लोग आए, इन लोगों को बोलना चाहिए था, आप लोग बताइएगा कि बोलना चाहिए था कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर लोग आज नहीं बोलेंगे और जो लिख के ले जा रहे हैं हम कैसे मान ले कि इस पर आगे कार्रवाई किया जाएगा। बताइए। आगे हम लेके चलते हैं, आपको दिखाते हैं कि पुल किस तरह से पिछले दो दिनों के अंदर में छह पुल गिर चुका है। इधर लेके आइए, इन काफिला को जाने दीजिए क्योंकि अधिकारियों की काफिला है, ये लोग जवाब दे या ना दे हम जवाब तो मांगेंगे और यहाँ के लोगों से बात करेंगे। आखिर ये पुल जो है सिर्फ चार साल के अंदर, चार साल पहले बना था और चार सालों के भीतर आखिर पुल गिरा तो कैसे गिरा? क्या चूहा पुल गिरा दे रहा है या फिर अधिकारी जो है भ्रष्टाचार करके पुल गिरा दे रहे हैं? आगे चलिए, यहाँ के लोगों से हम बात करने का प्रयास करते हैं। जो अधिकारी लोग थे उनकी बोलती बंद हो गई तो लोग बिना बोले ही फरार हो गए। फरार हम इसलिए कहेंगे क्योंकि बिना जवाब दिए गए हैं। अगर जवाब दे के जाते तो हम कहते कि ये लोग चले गए अपना काम करके, लेकिन यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं, देखिए इसी बांस से उसका निरीक्षण हो रहा था, नापा जा रहा था कि पुल कितना गहरा है, कितना गहरा बनना चाहिए था और बहुत सारे सवाल थे। लेकिन सोचिए उनके पास और कोई व्यवस्था नहीं था तो बांस से नापा गया और एक गरीब आदमी का बांस भी वो लोग तोड़ के चले गए। ये किसका बांस है?
ये भैया का है मेरा।
भैया का है आपके? तो बांस तो आपका तोड़ के वो लोग चला गया, पैसा दिया इसका?
हाँ। कुछ भी नहीं दिया, कुछ भी नहीं दिया।
हाँ? कितना साल पहले पुल बना था ये?
ये चार साल हुआ।
चार साल, मात्र चार साल।
हाँ, चार साल।
बनते हुए देखे थे?
बीस बीस में उद्घाटन हुआ।
बनते हुए देखे थे?
देखे थे।
तो बनते हुए आप लोग विरोध क्यों नहीं किए अगर अच्छा काम नहीं हुआ तो?
काम अच्छा हुआ है।
काम अच्छा हुआ है तब कैसे गिर गया फिर?
माटी काटने से गिरा है।
माटी काटने से? तो मतलब कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो ठेकेदार गलत है ना, माटी कटवाने वाला गलत हो सकता है।
नहीं, अभी कटाया ना माटी तो गिरा है।
हम्म, कल से लेके आज तक छह गो पुल गिर गया है।
गिर गया है।
हाँ। चाची कब पुल बना रहा है ये?
पुल दू साल छः महीना पहिले उद्घाटन भए रहे दू हाँ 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 तीन साल भइल।
मैंने मान ली दो तीन साल भइल ये ना, तो इतना कम समय में पुल कहीं गिरल सुनले रहनी है?
ना।
bihar में होता।
माने बने से गड़बड़ बनल बा तनी ना त हियां तक ले पाया दियाई त पुल ना बनी ना गिरी।
हाँ देखिए चाची को बुझा रहा है, समझ में आ रहा है कि यहाँ तक पुल बनता है, यहाँ का पाया होता है यहाँ तक तो पुल नहीं गिरता।
त ना गिरी
लेकिन यहाँ के जो पढ़े लिखे कहने वाले इंजीनियर या ठेकेदार जो भी होते हैं, उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा। पुल बीचों बीच, देखिए सही कह रहे हैं दादी, पुल बीचों बीच बना है और पुल का जो नदी का पानी है यहाँ से गुजर रहा है, दिखाइए एक बार, और पुल बना है बीचों बीच, तो पुल तो गिरेगा, ये तो कोई अनपढ़ आदमी भी बता देगा, जैसे चाची बता रही है।
बाहर तक ले एजा तक ले पाया रही त ना गिरी पुल दूगो ओने बाहर रही पाया आ दूगो एने रही त ना गिरी पुल।
हाँ हाँ, तनी सा इधर आइए। देखिए बहुत रिस्क का काम हम लोग कर रहे हैं, कहीं ना कहीं गिर जाएगा तो हम लोग का जिंदगी आज खत्म हो जाएगा, लेकिन क्या करें, दिखाना पड़ेगा इधर। अच्छा एक बात बताइए, अगर पुल जो चाची बता रही है बात, चाची कितना पढ़ी लिखी है मुझे नहीं पता, लेकिन आपको क्या लगता है क्यों पुल गिरा आखिर?
वह नदी के हिसाब से बनना चाहिए।
हाँ
पुल बीच में हो गया है, नदी बाहर हो गया है।
तो कहीं ना कहीं जो पैसा मिला होगा, पैसा आधा खा गया होगा, यही ना हुआ होगा।
अब ये तो नहीं मालूम पैसा कौन खाया है, लेकिन इतना पुल यहाँ तक बनता
जाना जे
हाँ
पूरा एकदम तो सही आता।
हाँ देखिए पुल दिखाइए इधर, हम कहेंगे देखिए यहाँ से पानी गुजर रहा है यहाँ तक दिखाइए, लेकिन पुल जो बना है वह मात्र देखिए आधा नदी के बीच में अगर पुल बनेगा, पुल का पाया नदी के बीचों बीच होगा तो देखिए गिरेगा ही।
हम्म।
और पुल कितना कमजोर था दिखाइए, उधर दिखाइए एक बार, गिट्टी दिख रहा है पूरी तरह से, और पानी के बहाव को अगर नदी का पुल नहीं झेल पाएगा, नदी का पाया नहीं झेल पाएगा, तो उसके बाद सोच लीजिए आप अपने आप से अपने आप से अंदाजा लगा लीजिएगा कि कितना लाख का इसमें घोटाला हुआ होगा। हालांकि यहाँ के लोग उतना बोलना नहीं चाह रहे हैं, हमें नहीं पता क्यों, किससे डर रहे हैं, लेकिन बोलना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर उस समय इस रास्ते से कोई जा रहा होता तो उसका जान चला जाता। सोचिए, क्योंकि इसमें गिरता जो लोग गिरता है उसके बाद बचने का कोई संभावना नहीं होता। पाँच दिनों में, पिछले पाँच दिनों में दस पुल गिरे हैं पूरे बिहार में, और पिछले दो दिनों की अगर बात करें तो छपरा और siwan में टोटल छह पुल गिरे हैं। सोचिए कि इतना बड़ा अजूबा काम बिहार के बाहर आप लोगों ने ना कभी सुना होगा और ना कभी देखा होगा। इस अजूबे बिहार के बारे में आप क्या सोचते हैं, इस बात को जरूर बताइएगा। और ये जो पुल गिरा, इसके अधिकारी जो थे, बनाने वाले ठेकेदार थे, इंजीनियर थे, उन पर क्या कार्रवाई होगी, क्या लगता है आपको, इस बात को भी बताइएगा। बहुत बहुत आभार, जय हिंद।